हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका YouTube channel thesecretofinvesting में। दोस्तों यहाँ पे हम लोग 10 ऐसी कंपनियों के बारे में बातचीत करने वाले हैं जिनमें अगर आप लोगों ने इन्वेस्टमेंट करी तो आप लोग लॉन्ग टर्म में बहुत ही बढ़िया वेल्थ बना सकते हैं। क्यों बना सकते हैं? क्योंकि दोस्तों ये कंपनियां मोनोपोली बिजनेस होल्ड करती हैं। किसकी कितनी मोनोपोली है जानेंगे इस वीडियो में, तो इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों आप लोगों को पता है कि आप लोगों को अगर लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न पाने हैं तो आप लोगों को बढ़िया सेक्टर चुनने पड़ेंगे, और अगर आप लोग उन सेक्टर के लीडर कंपनी को पिक कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं आप लोग बहुत अच्छे बेनिफिट में बैठ सकते हैं। क्योंकि अगर आने वाले टाइम में उस सेक्टर को अच्छा परफॉर्म करना है तो कहीं ना कहीं आप लोग उस सेक्टर के लीडर को अच्छा परफॉर्म करना ही पड़ेगा। तो डेफिनेटली आप लोग अच्छी वेल्थ बनाएंगे दूसरों की कंपैरिजन में। चलते हैं वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले मैं जरूर कहना चाहूँगा, अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को SCBRIBE कर सकते हैं, क्योंकि लगातार मेरी कोशिश यही रहती है कि आपको ऐसे स्टॉक्स बताए जाएँ जिनमें अगर आप लोग ने इन्वेस्टमेंट किया तो आप लोग लॉन्ग टर्म में बहुत ही बढ़िया वेल्थ बना सकते हैं। सबसे पहले स्टॉक की अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले स्टॉक का नाम है एच ए एल। जी हाँ दोस्तों, हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड बहुत ही बेहतरीन कंपनी है। अगर हम कंपनी का बिजनेस की बात करें तो आप लोगों को पता है हेलीकॉप्टर मैन्युफैक्चरिंग करती है, स्पेस क्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग करती है, असेंबल करती है जेट इंजन्स को। इन्हीं सब चीज़ों में कामकाज है और डिफेंस सेक्टर में ये केवल और केवल एक कंपनी आपको देखने को मिलती है। आने वाले टाइम में ये कंपनी आपको अच्छा खासा मुनाफा कमा के दिखा सकती है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपने दूसरे कंपनी की। दूसरे कंपनी का नाम है IRCTC। जी हाँ दोस्तों, ये एक और कंपनी है जो कि 100% मोनोपोली बिजनेस होल्ड करती है। आप लोगों को लॉन्ग टर्म में ये कंपनी बहुत ही बेहतरीन रिटर्न बना के दिखा सकती है, क्योंकि इसके बिजनेस में भी कोई भी दूसरा कॉम्पिटिटर आपको देखने को नहीं मिलेगा। ऑनलाइन टिकट बुकिंग कहीं से भी करें, लेकिन होती वो थ्रू IRCTC ऐप के ही द्वारा है। तो कहीं ना कहीं ये कंपनी आपको बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न बना के दिखा सकती है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगर अपने तीसरे स्टॉक की, तो तीसरे स्टॉक का नाम है नेस्ले इंडिया। वैसे तो नेस्ले इंडिया बहुत सारे प्रोडक्ट बनाती है, लेकिन इसका जो सेरेलैक है वो 96.5% की मोनोपोली बिजनेस होल्ड करता है, क्योंकि कोई और कंपनी सेरेलैक नहीं बनाती है। इसलिए अगर आप लोग नेस्ले इंडिया में इन्वेस्ट करते हैं तो कहीं ना कहीं आप लोग सबसे बढ़िया एफएमसीजी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। अगर हम लोग बात करें अपने चौथे स्टॉक की, चौथे स्टॉक का नाम है कोल इंडिया लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, 188 रुपीज़ का आपको ये शेयर प्राइस देखने को मिलेगा। दोस्तों ये लीडिंग कंपनी है वर्ल्ड की कोल इंडिया बनाने के लिए, 82% मोनोपोली होल्ड करती है। बहुत ही बेहतरीन कंपनियों में से एक है। दोस्तों सरकारी कंपनी आपको पता है कि अच्छे खासे रिटर्न डिलीवर करके नहीं देती, लेकिन उनका डिविडेंड आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। तो आप लोग अगर डिविडेंड यील्ड वाली कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो कोल इंडिया उनमें से एक है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं 8.49% के आसपास की डिविडेंड यील्ड आपको इस कंपनी की देखने को मिलेगी। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपने पांचवें स्टॉक की। पांचवें स्टॉक का नाम है हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, तीन सौ छह रुपये का स्टॉक आपको देखने को मिलेगा। एंड अगेन ये लीडिंग कंपनी है जिंक बनाने की इंडिया में। लगभग आपको देखने को मिलेगा कि 78% का मोनोपोली बिजनेस होल्ड करती है अपने सेक्टर में। और आप लोग समझ सकते हैं ये कंपनियाँ जो आपको इतने अच्छे तरीके से लीडिंग मैन्युफैक्चरिंग है इंडिया में, इनके बिजनेस में कोई दूसरा कॉम्पिटिटर ही नहीं है, तो कहीं ना कहीं आप लोग इन कंपनियों में अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। अगर हम लोग बात करें अपने अगले स्टॉक की, तो अगले स्टॉक का नाम है आईटीसी। जी हाँ दोस्तों, बहुत सालों से आप लोगों को इसके स्टॉक का प्राइस 200 से 250 के बीच में आपको देखने को जरूर मिल रहा है। लेकिन दोस्तों आप लोग अगर इस कंपनी के डिविडेंड यील्ड को देखें तो 4.57% की है। तो कहीं ना कहीं जिन इन्वेस्टर ने इन स्टॉक्स में इन्वेस्ट करके रखा है तो भले ही उनका अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट करके ना हुआ हो, लेकिन उनको डिविडेंड ये कंपनियाँ बखूबी देती हैं। लगभग 77% की मोनोपोली बिजनेस सिगरेट में आपको ये कंपनी होल्ड होती हुई दिखाई देती है। बहुत सारे प्रोडक्ट इसके आपको देखने को मिलते हैं और बाकी भी आपको एफएमसीजी सेक्टर के काफ़ी सारे प्रोडक्ट आईटीसी से जुड़ते हुए देखने को मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपने अगले स्टॉक की, तो अगले स्टॉक का नाम है मारियो। जी हाँ दोस्तों, आप लोग अगर इस कंपनी की बात करें तो इस कंपनी के काफ़ी ज़्यादा ऑयल आपको कंपनी में फेमस होते हुए दिखाई देते हैं। ऑयल सेक्टर में आप लोगों को 73% ये मोनोपोली बिजनेस होल्ड करती हुई दिखाई देती है। आप लोगों को बहुत सारी कंपनियाँ ऐसी देखने को मिलेंगी जो कि कहीं ना कहीं मारियो से जुड़ी हुई हैं। हम लोग अगर नाम लें तो सफोला, पैरासूट, ये सब ऐसे ऑयल हैं जो हर घर में यूज़ होते हैं और कई सालों से यूज़ हो रहे हैं, लेकिन किसी को पता नहीं है कि ये किस कंपनी के प्रोडक्ट हैं। तो मारियो कंपनी आपको इन सब चीज़ों को मैन्युफैक्चरिंग करती हुई दिखाई देती है, तो ये कंपनी भी आपको बहुत बढ़िया मुनाफा कमा के दिखा सकती है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं पिडिलाइट इंडस्ट्री की। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को पता है फेविकोल, फेविकोल के ही नाम से फेमस है, लेकिन ये कंपनी आप लोगों को देखने को मिलती है पिडिलाइट इंडस्ट्री की। आप लोग देखेंगे लीडिंग मैन्युफैक्चरिंग केमिकल कंपनी आपको देखने को मिलती है। बहुत बढ़िया रिटर्न आपको बना के दिखाए इसने पिछले कई सालों से। तो जिन कम इन्वेस्टरों के पास ये स्टॉक ऑलरेडी है उनको पता है ये सेक्टर का लीडर स्टॉक है। आने वाले टाइम में कभी भी आपको नुकसान नहीं देने वाला, क्योंकि इसके बिजनेस में आपको कोई और एंट्री, नया बिजनेस अगर करता हुआ एंट्री करेगा तो उसको काफ़ी ज़्यादा कम्पीट करना पड़ेगा पिडिलाइट से, क्योंकि आपको पता है कि 70% मोनोपोली ये होल्ड करता है अपने सेक्टर में। इसलिए आपको आने वाले टाइम में इन कंपनियों में ज़रूर इन्वेस्टमेंट करके चलना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगले स्टॉक की, तो अगले स्टॉक का नाम है कंटेनर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन कंपनी आपको देखने को मिलेगी है। कंपनी के बिजनेस की बात की जाए तो आप लोगों को कार्गो कैरियर्स बनाती हुई दिखाई देगी, टर्मिनल ऑपरेटर और वेयर हाउस ऑपरेटर बनाती हुई दिखाई देती है। ये सब चीज़ें आपको यूज़ करने बहुत सारी चीज़ों में रेलवे में यूज़ होती हैं, तो आपको ये कंपनी भी लगातार बढ़िया रिटर्न बना के दिखा रही है, क्योंकि इस कंपनी में भी मोनोपोली बिजनेस आपको देखने को मिलता है लगभग 68.52% के आसपास का। दोस्तों ये कंपनियां आपको जो मैंने बताई हैं कहीं ना कहीं बहुत ही बेहतरीन कंपनियां हैं, इसीलिए आप लोगों को इन कंपनियों में मोनोपोली देखने को मिलती है। अगर ये कंपनियाँ अच्छे से काम नहीं करती पिछले कई सालों से, तो कहीं ना कहीं आप लोगों को कोई प्राइवेट सेक्टर की कोई कंपनी एंटर होती हुई दिखाई देती और इन कंपनियों को ओवरटेक कर सकती थी। लेकिन ये कंपनियाँ अपने बिजनेस को बखूबी जानती हैं, अच्छे से निभा रही हैं और लगातार प्रॉफिट जनरेट कर रही हैं, जिसके चलते ये कंपनी ना ही केवल खुद मुनाफा कमा रही है बल्कि अपने इन्वेस्टरों को भी अच्छा खासा रिटर्न भी दिखा रही हैं। इन कंपनियों में इन्वेस्टमेंट जिन लोगों ने भी कर रखा है डेफिनेटली वो लोग कहीं ना कहीं अच्छे रिटर्न पा रहे होंगे और जिन लोगों को अच्छे रिटर्न नहीं मिल रहे हैं वो लोग कहीं ना कहीं डिविडेंड अच्छे खासे प्रोवाइड कर रहे होंगे। इसलिए आप लोगों को इन कंपनियों में डेफिनेटली इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोचना चाहिए और जिन लोगों का इन्वेस्टमेंट है उनको बेचने की गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने एनालिस्ट से एक बार जरूर ले लीजिएगा। तो ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।